हलो गाइस वेलकम बैक तो दो चैनल मैं हूँ डीजे जैनिश दवे और स्वागत आप सभी का मेरे इस वीडियो में वीडियो में फर्स्ट अफल थैंक यू वेरी मच्छ वीर नाव 20,000 सब्सक्राइबर्स और मेरे पास काफे सारे इंट्रेस्टिंग वीडियो से लाने के लिए डीजे टिप्स, ट्रेक्स और टेक्निक्स के उपर अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजे और नोटिफिकेशन बैल ओन कर दीजेगा तो आपको कौनसा कंट्रोलर खरीदना चाहिए और ऐसा कंट्रोलर है जो आप अभी यूज़ करोगे अजब बिगिनर और आपको प्रोफेशनल लेवल पर भी काम आएगा कनेक्शन और यह सब तो जादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं चलिए शुरू करते हैं ओके गाइस तो कंट्रोलर की बात करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा एक इंट्रेस्टिंग चीज जो है सॉफ्ट्वेर तो मैंने मेरे चैनल पर आपको वर्चोल डीजे की जो सॉफ्ट्वेर ट्रेनिंग सेरीस दी थी वो आप सबने देख लिया है और अगर नहीं देखी है तो प्लीज देख लीजे प्लेलिस की लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तो सबसे पहले बात करते हैं सॉफ्ट्वेर की मार्केट में काफी सारे सॉफ्ट्वेर से लाइक वर्चोल डीजे सेराटो ट्रेक्टर एंड रेकॉड बोक्स और भी काफी सारे लेकिन ये सारे मेजर है जो की कॉमनली मिल जाते है आपको अगर आपको वर्चोल डीजे बेस लगता है तो उसके साथ में सारे कंट्रोलर जो है वो कॉम्पेटिबल है तो आप कोई भी कंट्रोलर ले सकते हो लेकिन रेकॉर्ड बोक्स सेरातो ट्रेक्टर के लिए स्पैसिफिक कंट्रोलर्स बनाए गाएं ये ट्रेक्टर के लिए नेटिव इन्स्टूमेंट सेफ पाइऔनिर के डी डीजे आर सेरी में उल् muniर के लिए और निू आक में है और काफी सारी जगह पे आपको Serato का software मिल जाता है Danand DJ में and then Roland तो ये सब जगाओ पर आपको Serato software मिलता है तो सबसे पहले आप एक काम कीजिए कि आप जो software आप सभी software डाउनलोड कीजिए हर software में आपको minimum एक महिने का trial मिलता है तो आप वो trial use कीजिए आप software देखी आपको कैसा लग रहा है अब काफी सारे लोगों को problem होगी कि हम software जो है जैसे Serato record box है यह हमें use करने नहीं आ रहा है तो उसमें और virtual DJ में कोई फरक नहीं है virtual DJ में जो function जैसे Q तो उन software में भी Q तो वही function करता है तो अगर आपने मेरी virtual DJ की training से चीज़े अच्छे से देखी है तो मैंने उसमें आपको सारी चीज़े बताई हुई है कि आपको Q क्या function करता है आपको उसे कैसे use करना है यह सारी चीज़े तो वह software में जो नया software आप use करोगे record box and serato तो आपको उसमें ज्यादा difficulty नहीं होगी आप उसे आराम से use कर सकते हो just give it a try और उसके बाद जो software आपको अच्छा लगे उस software के हिसाब से आप अपना controller choice कीजी तो software का topic side में and now we'll talk कौन सा controller आपको use करना है so the first thing जो है beginners now मैं वो beginners से बात कर रहा हूँ जो beginners है लेकिन उन्होंने means उनको just एक try देना है DJing को कि okay let's give it a try और वो ज्यादा spend नहीं करना चाहते Indian currency में देखो तो they want to spend like 10 to 15 thousand के अंदर अगर उनको एक controller अच्छा सा लेना है तो तो उसमें Hercules DJ जो है उसके काफी सारे controllers है Hercules DJ की S series Hercules DJ Air series और Hercules DJ Glow एक है जो कि आपको 6 to 8 thousand में मिल जाता है और बाकी सारे आपको 12 to 15 thousand के अंदर मिल जाएंगे और इस वीडियो में में जितने भी controllers के बारे में बताने वाला हूँ उन सबकी link में आपको description में दे दूँगा तो आप जाके उन्हें चेक कर सकते हो आप Google आप उन्हें Google आउट करके उनके specifications, connections और यह सारी चीज़े देख सकते हो और बात में आप decide कीज़े कि आपको कौन सा लेना है तो उसके बाद second चीज़ जो है वो है beginners तो beginners के लिए Pioneer की जो series है DDJ-RB है DDJ-SB2 है और अभी market में latest DDJ-SB3 भी आया है, जिसमें pad scratch का भी feature आपको मिलता है तो वो काफी अच्छा है और DDJ-RB जो है वो आपको record box के लिए लेना है अगर आपको record box अच्छा लग रहा है तो आपको DDJ-RB लेना है उसमें आपको normal RC output मिल जाता है mic मिल जाता है, hot cues आपको 8 मिलते है और यह सारी जिए है और उसके बाद एक इस category में एक और है वो है new mark mixtrack pro 3 तो यह भी काफी अच्छा control है और यह बाकी दोनों से cheap है सबसे costlier है record box DDJ-RB उसके बाद है SB और then you have the new mark mixtrack pro 3 तो new mark mixtrack pro 3 आपको मिल जाएगा 16-18,000 में उसके बाद अगर आप देखो कि DDJ-SB और यह सब है तो यह आपको मिलेंगे approximately 23-25,000 में and then DDJ-RB वो आपको 32,000 में मिलेगा तो आप specific time पे अगर Amazon पे check करोगे तो उसमें आपको कभी discount मिल जाए by your luck तो वो भी आपको 25,000 में मिल जाएगा तो अब बात करते हैं इस category में मेरा favorite कौन सा है तो इस category में guys मेरा favorite है DDJ-SB2 अब क्यो favorite है देखो मैं आप बताता हूँ कि DDJ-SB2 जो है उसमें आपको 4 DEX मिल जाते हैं हाला कि 4 DEX होते नहीं है यह 2 channel controller है लेकिन इसमें आपको एक switch मिलता है जिससे आप switch कर सकते हो आप 4 DEX यूज़ कर सकते हो at a time उसी समय अगर आप record box record box software का जो controller है DDJ-RB उसमें आपको 2 controller मिलते हैं इन दोनों में यही 2 difference है कि SB में आपको 4 DEX मिलते हैं और RB में आपको 8 hot cues मिलते हैं जबकि SB में सिर्फ आपको 4 hot cues ही मिलते हैं अब hot cues आप सबको पता होगा क्या होता है तो अगर आप 4 hot cues से अपना काम यूज़ कर रहे हो अगर आप 8 hot cues नहीं यूज़ कर रहे हो तो go with DDJ-SB2 काफी अच्छा controller है Serato DJ controller है और Serato DJ में आपको काफी सारी variety मिलेगी controllers की तो आपको वो try करना चाहिए अब उसके बाद आते हैं ऐसे beginners जिन्होंने DJing सिखा है या फिर उन्हें थोड़ा बहुत आता है अगर आपने मेरे videos देखे होंगे तो आपको beat matching, counting music, mixing songs practice करके आ गया होगा तो अगर आपको वो सब आता है और आपको कुछ नया try देना है लाइक अगर आपको record box में sequencer और ये सब use करना है looping, auto looping, sequencer, then effects ये सब आपको अगर चीज़े use करनी है तो आपको इससे एक category उपर की बात करेंगे हम तो उसमें है record box का software का जो है वो है DDJ-RR सेम चीज सेराटो में भी आपको मिलती है DDJ-SR और Numa company ने भी ऐसे controllers बना हुए मैं description में आपको category wise सारे controllers लिखके दूँगा अब आप गबराई है मत आप देख सकते हो description में आप name search कर सकते हो कौनसे category कौनसे price range में and then आप search करके उसे देख सकते हो so DDJ-RB और InSup में क्या है यह two channel controller है लेकिन इन में भी आपको switching mode मिलता है जिससे आप four channel use कर सकते हो और उसके बाद में इनके अंदर आपको एक special चीज जो है जिसके लिए record box बना है वो है sequencer button तो sequencer आपको मिल जाते है जिसमें आप record करके और SR वाली category तो यह controllers ऐसे हैं जिने आप professional level पर भी use कर सकते हो क्योंकि इन में वो सारी चीज़े हैं जो professional controllers में होती है और इनके अंदर आपको boot output extra connectivity मिलती है जिससे आप इस controller में extra CDJs और turn tables connect कर सकते हो तो यह काफी अच्छी बात है तो आप two decks से ही four decks control कर सकते हो और इसमें आपको XLR output भी मिल जाता है RC output तो मिलता यह mic input मिल जाता है और यह सारी चीज़े इसमें है तो यह काफी अच्छा है DDJ, RR, SR और Newmark का जो इस category controller है वो भी same है तो it's good and then you have a category like four channel controller इसके बाद जो category है वो है four channel controller तो वो भी काफी अच्छा है तो four channel controller में आप DDJ, RX और RZ देख सकते हो इन दोनों में ज़्यादा difference नहीं है लेकिन कुछ functions जो है वो RZ में ज़्यादा है और RX में कम है similarly goes with the SR SZ और SRX, SX तो यह सारे controller साप गबराई मत अभी है शायद आप नाम देखके आप confuse हो रहे लेकिन description में आप देखिए category वाइस आपको सारे नाम उनकी Amazon link मिल जाएगी तो आप वहाँ से इने purchase कर सकते हैं उसके बाद में यह हो गई professional category अब मैं थोड़ी बहुत और companies के बारे में बात करना चाहूंगा like Denon DJ and Roland तो Denon DJ जो है वह आप देख सकते हो Denon DJ के भी सारे category में एक एक controllers है तो वो controllers मैं आपको recommend नहीं करता हो क्योंकि yes Denon DJ के best है 2 channel controller जो है उसमें भी आपको XLR output मिलता है लेकिन they are much costlier than the others तो अगर आप beginner हो तो I will recommend you to go with Newmark अगर आपका budget कम है 20,000 के अंदर if you can spend 5-6,000 more then go with DDJ-SB और similarly goes with उसके the above category like DDJ-RR, SR और Newmark का जो है तो you should go with DDJ-RR जो की record box DJ controller है और I would not just say you बट आप जाओ description में link देखो Google out करो and then you will find out कि क्या करना है आपको तो आपको basically देखना क्या क्या है कि उसमें आपको connectivity कितनी मिल रही है आपको जो use करना है वो चीज़े आपको मिल रही है या नहीं आपको software कौन सा use करना है जैसे कि मैंने आपको starting में बताया पहले आप software देखो और उस software के इसाब से फिर आप controllers देखो तो market में काफी सारी company है तो मैं सारी companies के जो है names and amazon link वो मैं आपको description में दे दूँँगा जो आप amazon से मंगा सकते हो so guys इस video के लिए इतना ही I hope ये video आपके लिए helpful रहा होगा thanks for watching, bye bye